दोस्तों, Adani group की बात तो जिस घड़ी का इंतजार था वो घड़ी आ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है अदानी के मामले में। क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले में, और देख सकते हो कि एक तरह से adani group को बहुत बड़ी राहत मिली है इस फैसले के बाद। अब आगे की क्या संभावना बनने वाली है, क्या Adani group सारी मुसीबतों से बाहर निकल चुका है या फिर अभी भी कुछ प्रॉब्लम बाकी है? तो फैसले के अंदर बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। और जिस तरह से आज Adani group के शेयरों में आप देखें तो फैसले के पहले ही पॉजिटिव माहौल बनना शुरू हो गया था। सुबह बाजार गिरावट के साथ शुरुआत की बाजार ने, लेकिन Adani group के शेयरों में बम्पर तेजी थी और वो तेजी कंटिन्यू अभी भी बनी हुई है। और इस फैसले के बाद भी देखें तो माहौल तो पॉजिटिव बना ही है, क्योंकि फैसला एक तरह से देखें तो Adani group के लिए काफ़ी ज़्यादा राहत भरा है। अब यहाँ पे Adani group का बिजनेस भी तेज़ी से बढ़ रहा है। आप देखें उनका जो कार्गो वॉल्यूम है देखें तो तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा, लगातार रिकॉर्ड हाई बना रहा है। ऐसे में क्या ये मौका अच्छा है कि Adani group में निवेश कर ले, क्योंकि Adani group के शेयरों में अभी भी हमें वो प्राइस नहीं देखने को मिली जो हाई प्राइस थी, उस हिसाब से अभी भी बहुत सारे डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहे हैं। कौन से स्टॉक में दाव लगाना चाहिए, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर बाजार की बात करें तो इसमें 11 बजे के आसपास का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स 71,544 के स्तर पर है, जहां पे 348 पॉइंट की बड़ी गिरावट है, यानी 0.48% की गिरावट देखने को मिल रही है। और ये गिरावट और भी बढ़ सकती थी। आज Adani group के शेयरों का जो साथ मिला, जो इंडेक्स में शेयर है वो पॉजिटिव, इस वजह से गिरावट कम दिख रही है। बाकी ओवरऑल बाजार में गिरावट का माहौल बना हुआ है इस समय। चाहे आप रिलायंस का थोड़ा सा साथ मिल रहा है या फिर Adani group के शेयरों का साथ मिल रहा है, जिससे बाजार थोड़ा सा संभला हुआ है, लेकिन बाजार में ओवरऑल प्रॉफिट बुकिंग का माहौल बना हुआ है। अब Adani ports and special economic zone की बात करें तो इस समय 1092 के स्तर पर है, जहां पे 1.32% की तेजी बनी हुई है। 1105 के आसपास शुरुआत हुई थी, उसी के आसपास है। अब adani enterprises की बात करें तो 3018 के आसपास है, जहां पे 2.92% की तेजी बनी हुई है। काफ़ी अच्छी तेजी है। वैसे इंट्राडे में 3200 के आसपास जाके आया स्टॉक, ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आई है। अब यहाँ पे अदानी पावर की बात करें तो 535 पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहाँ पे 3.16% की तेजी दिख रही है और देख सकते हो स्टॉक अपने ऊपरी लेवल के आसपास ही है। adani wilmar लिमिटेड की बात करें तो 381 पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 4.19% की शानदार तेजी बनी हुई है। काफ़ी अच्छा कर रहा है stock. Adani green energy solution की बात करें तो 1664 के आसपास स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहाँ पे 3.81% की तेजी बनी हुई है। वैसे शुरुआत 1700 के आसपास से हुई थी, अभी उस लेवल से थोड़ा सा नीचे आपको दिखाई देगा। लेकिन अदानी एनर्जी सॉल्यूशन की बात करें तो स्टॉक ने कमाल कर दिया। अब आप देख सकते हो कि 1167 के स्तर पे 9.88% यानी लगभग 10% की ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है। वैसे साढ़े बारह तक भी स्टॉक जाके आया। कुल मिला के बहुत ही शानदार प्रदर्शन कराया अदानी एनर्जी आज धमाका कर रहा है। दूसरी तरफ अदानी टोटल गैस की बात करें तो 1070 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 6.92% की ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है। अंबुजा सीमेंट की बात करें 538 पर स्टॉक है, जहाँ पे 1.42% की शानदार तेजी है। एसीसी सीमेंट 2281 पर, जहाँ पे 0.61% की थोड़ी मामूली सी तेजी है। और एनडीटीवी भी कमाल कर रहा है, 285 के स्तर पे 5.01% की शानदार तेजी बनी हुई है। अब आप देख सकते हो कि सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने सेबी के ऊपर पूरा भरोसा जताया है। और देख सकते हो कि 24 नवंबर को सारी की सारी सुनवाई हो चुकी थी और फैसले को यहाँ पे रिजर्व रखा गया था, जिसकी अब आज उस फैसले को सुना दिया गया। तो देख सकते हो कि आज एक तरह से देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने जो सेबी जांच करी है उसके ऊपर पूरा भरोसा जताया है। उन्होंने कहा है कि सेबी अपने हिसाब से पूरी जांच कर रही है और सेबी के ऊपर हमें पूरा भरोसा है, वो नियमों के तहत काम कर रही है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने जो सबसे बड़ी बात की कि ऐसे किसी भी तीसरे पार्टी की जो कुछ रिपोर्ट निकले उसके भरोसे पर किसी भी बड़ी कंपनी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता। उनका इशारा हिंडनबर्ग की तरफ था, जो ऐसे कोई भी एलिगेशन लगा दे जिसके बेसिस पे इतना बड़ा सारा मामला किया जाता है, लेकिन वो गलत है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सेबी बिल्कुल नियमों के तहत काम करिए, सेबी के ऊपर हमें पूरा भरोसा है, एक स्वतंत्र बॉडी है और उनके किसी भी कार्य करने की उनकी क्षमता के ऊपर हम सवाल नहीं उठा सकते। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि 22 अलग-अलग जो इन्वेस्टिगेशन हो रही थी उसमें से 20 टोटल क्लियर हो चुकी है, उसकी जांच सेबी ने कर ली है, दो मैटर अभी पेंडिंग है और इसीलिए तीन महीने का वक्त दिया गया है सेबी को कि आप इन तीन महीनों में पूरी जांच कर ले और उसके बाद में हम इसके ऊपर कुछ और निष्कर्ष निकालेंगे। तो कुल मिला के दो जांच बाकी रह गई, बीस हो चुकी है और उस बीच में एक तरह से देखें तो आप देखें तो क्लियर निकल चुके हैं adani group और अभी दो मैटर बाकी है, तो दो मैटर की जो जाँच है वो भी बहुत जल्द सामने होगी और इसके लिए तीन महीने का सुप्रीम कोर्ट ने वक्त दे दिया सेबी को। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया कि कोई भी ऐसा ग्राउंड नहीं है कि जिसके दम पे हम सेबी की जो जांच है वो एसआईटी को ट्रांसफर करें, क्योंकि ऑलरेडी सेबी ने एसआईटी बनाई है, वो उसकी जांच अच्छे से कर रही है और हमें और किसी एसआईटी की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई एसआईटी की हम जांच को नहीं मानने वाले। यहाँ पे उन्होंने याचिकाकर्ताओं को डांट भी लगाई है कि इसी भी तरह किसी भी तरह से जो जन याचिकाएं लगाई जाती है, गलत तरीके से कानून का दुरुपयोग किया जाता है, ये गलत है, समय भी कोर्ट का बिगड़ता है, क्योंकि जो मामले का जो मजबूत ग्राउंड ना हो तो आपको इस तरह से याचिकाएं नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि इस मामले में देखें तो गलतियां दिखाई नहीं दे रही है। ये सारा का सारा मामला एक तरह से एलिगेशन के दम पे जो एक मीडिया रिपोर्ट ने लाई है, वो भी इंडिया के बाहर की एक मीडिया ने एक अपनी तरफ से जो रिपोर्ट लाई जिसके दम पे ये सारा मामला खड़ा किया। लेकिन एक तरह से देख सकते हो कि संतुष्ट है इस पूरी सेबी की जांच से सुप्रीम कोर्ट।
इससे पहले आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी गठित की थी, उस कमेटी ने भी अपना फैसला दे दिया है। उस कमेटी में कहा गया है कि किसी प्रकार का कोई गलत काम व्यवहार नहीं हुआ है और इसके ऊपर भी इल्ज़ाम लगाए गए थे। जो कमेटी के जो मेंबर थे उनके ऊपर भी अलग अलग इल्ज़ाम लगाए गए कि ये कभी न कभी अदानी ग्रुप से संबंधित है, इसलिए उनके लिए उनकी जो कार्य क्षमता के ऊपर सवाल उठाए। लेकिन अब उनसे कहा गया था कि एक नई और जांच कमेटी गठित की जाए, उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल मना कर दिया। उनका कहना है कि किसी के ऊपर ऐसे इल्ज़ाम नहीं लगाए जा सकते, हर आदमी कैसे किसी से संबंध होता है, उसका मतलब ये नहीं है कि उसकी जांच की क्षमता के ऊपर सवाल उठाया जाए। कुल मिला के सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ी एक तरह से राहत दी अदानी ग्रुप के लिए। आने वाले तीन महीने में जो भी है सेबी अपनी जाँच करके रिपोर्ट देगी, लेकिन पूरा का पूरा मामला एक तरह से देखे तो यहाँ पे एक टाइट टाइट फीस होता है वो दिखाई देगा और इसी वजह से अदानी ग्रुप के शेयरों में पॉजिटिव माहौल भी बना है। दूसरी एक जो अच्छी गुड न्यूज और है, अदानी पोर्ट्स अपना जो कार्गो वॉल्यूम हैंडलिंग है वो रिकॉर्ड हाई पे लेके आ चुका है। अब आप देख सकते हो Adani ports and special economic zone का जो टोटल जो आप देखें तो टारगेटिंग 400 मैट्रिक टन का इन्होंने कार्गो वॉल्यूम हैंडल किया है ईयर 2023-24 के दौरान। और आप देख सकते हो दिसंबर 2023 में अदानी ग्रुप ने 35.65 देखो कि मैट्रिक टन का टोटल कार्गो वॉल्यूम हैंडल किया है और इसमें 42 परसेंट की ईयर बेसिस पे वृद्धि देखने को मिल रही है। ड्राई बल्क कार्गो हैंडलिंग की वृद्धि देखें तो 63 परसेंट के आसपास है। इसके अलावा कंटेनर का जो कार्गो हैंडलिंग है वो 28 परसेंट ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि दिखा रहा है। कुल मिला के बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस क्वार्टर के अंदर देखें तो 109 मैट्रिक टन्स का टोटल इन्होंने कार्गो हैंडलिंग किया है और देख सकते हो कि इनका जो टोटल 106 मैट्रिक टन का कंट्रीब्यूशन है वो डोमेस्टिक पोर्टफोलियो से है। पिछले नौ महीने का कार्गो वॉल्यूम देखें तो 311 मैट्रिक टन के आसपास रहा है टोटल, जिसमें 23 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिला, यानी बिजनेस लगातार बढ़ रहा है, कहीं पर कोई कमी नहीं दिखाई नहीं दे रही है। तो कंपनी की तरफ से जो उनके सीईओ है करण अदानी, उन्होंने कहा है कि हमने 300 मैट्रिक टन का कार्गो वॉल्यूम कर लिया है, जो सिर्फ दस दो सौ छियासठ दिन में हमने कंप्लीट किया है। और इससे पिछले साल हमने इसके लिए 329 डेज लगाए थे, यानी तीन सौ उनतीस दिन का जो कार्गो वॉल्यूम था वो दो सौ छियासठ दिन में ही कंप्लीट कर लिया। तो कुल मिला के बिजनेस काफ़ी अच्छा है। और अब जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने भी एक तरह से बड़ी राहत दी है, तो अदानी ग्रुप में आने वाले समय पॉजिटिव माहौल बनेगा। अभी फिलहाल इस मामले में तीन महीने का वक्त और है पूरा फाइनल फैसला आने के लिए, लेकिन जो सिग्नल दिखाई दे रहा है कि अदानी ग्रुप इस सारी मुसीबत से बाहर निकलेगा। तो ऐसे में आने वाले समय में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर अदानी ग्रुप में थोड़ा सा निवेश शुरू किया जा सका है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपने खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.